हेलो फ्रेंड्स, मैं हेमलता स्वागत करती हूँ आपका my food mine में। आज हम बनाने जा रहे हैं गर्मियों में बहुत ही टेस्टी लगने वाली रेसिपी, यानी कि हम बनाने जा रहे हैं kulfi, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। बनाना इसको बहुत ही इजी है। एक लीटर दूध में आप इतनी सारी kulfi बनाकर तैयार कर लेंगे कि अगर घर में दस लोग हैं तो वो बहुत आराम से इसको एंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगती है खाने में, बहुत बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आती है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा my food mine को। चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पर एक लीटर दूध। दूध ये मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। आप भैंस का दूध भी ले सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखिए कि उसमें पानी ना हो। अगर पानी ज़्यादा होगा तो ज़्यादा पकने में टाइम लगेगा और पकने के बाद फिर वो थोड़ा रह जाएगा, इसलिए फुल क्रीम दूध लीजिए। और अब इसे हमें आधा होने तक पकने देना है। इतना देर हमारा दूध आधा होता है, उससे पहले हम यहाँ पर बना लेते हैं ब्रेड क्रम्स। ये मैंने यहाँ पर चार ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं, जिनके साइड्स को मैंने काट लिया है। इस तरह से उनका साइड का पोर्शन निकाल लिया है और फिर उन्होंने जार में डालकर पीस लिया है। हमारे ब्रेड क्रम्स तैयार हो गए हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर लिया है बादाम और पिस्ता। उन्हें भी मैंने थोड़ा दरदरा कर लिया है, मतलब बिल्कुल बारीक नहीं करा है, थोड़ा दरदरा करा है। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इनका। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा दूध जो है वो पकते पकते आधा हो चुका है। जब दूध आधा हो जाए हम उसमें डालेंगे चीनी। चीनी आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालनी है, आपको जितना मीठा पसंद हो उस हिसाब से डालिए। वैसे आइसक्रीम में मीठा थोड़ा ज़्यादा ही, kulfi में मीठा थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम के करीब चीनी डाली है। एक कप के करीब मैंने यहाँ पर इसमें चीनी डाली है, यानी एक लीटर दूध में ढाई सौ ग्राम चीनी। चीनी डालने के बाद जब चीनी थोड़ी घुल जाए उसके बाद हम इसमें डालते हैं ड्राई फ्रूट्स का पाउडर जो हमने बनाकर तैयार करा था। दरदरा बादाम और पिस्ता जो हमने पीस कर तैयार करे थे हमने वो डाल दिए हैं। इसको थोड़ी देर के लिए हम पकने देते हैं। उसके बाद हम इसमें डालते हैं इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मतलब इस आइसक्रीम, इस kulfi को अगर आप खाएंगे ना तो कोई ये नहीं कह सकता कि आपने घर पे बनाई है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत यम्मी लगती है। ये देखिए, अब हम इसे अब हम इसमें, क्योंकि हमारी चीनी भी बहुत अच्छी तरह से घुल चुकी है, ड्राई फ्रूट्स भी हम डाल चुके हैं और उसके बाद हम इसमें इलायची पाउडर भी डाल चुके हैं। और अब हम इसमें डालते हैं ब्रेड क्रम्स, जो हमने ब्रेड क्रम्स तैयार करे थे वो। ब्रेड क्रम्स डालने के बाद ना ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगा दूध गाढ़ा होने में, बहुत जल्दी गाढ़ा होता है। गैस को आपको लो मीडियम फ्लेम पर रखना है, हाई फ्लेम पर मत रखिएगा वरना ये साइडों से जलना शुरू हो जाएगा। इसलिए इसको आपको लो मीडियम फ्लेम पर पकाना है जब तक ये थोड़ा गाढ़ा नहीं हो जाता। मैंने सारे ब्रेड क्रम्स में डाल दिए हैं और अब हम इसे थोड़ी देर इसी तरह से लगातार हमको हमें इसे चलाते रहना है, वरना ये साइड से लग जाएगा।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो दूध था वो इतना गाढ़ा हो चुका है, kulfi का दूध एकदम अच्छे से पक चुका है, गाढ़ा हो चुका है। अब हमें गैस को ऑफ़ कर देना है और उसके बाद इसको हमें ठंडा होने देना है थोड़ी देर। ठंडे होने के बाद ये थोड़ा और गाढ़ा होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा जो दूध था, kulfi का दूध जो हमने तैयार करा था वो एकदम तैयार हो चुका है। ये देखिए ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो चुका है ये। और अब हम इसे ग्लासों में डालेंगे और ग्लास में डालकर या आपके पास kulfi का सांचा हो तो आप वो ले सकते हैं, उसमें डाल सकते हैं। मैं इन्हें ग्लास में डालकर बना रही हूँ। ग्लास में इस तरह से आप इसको ग्लास, कटोरी या जो भी कंटेनर हो आपके पास, आप इसे उसमें डालिए। और अगर कंटेनर नहीं है तो ग्लास में डाल के बनाइए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि जिस उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, खाने में बहुत यम्मी लगती है। हमने इसे ग्लास में डाल लिया है। ग्लास में डालने के बाद इसको फॉइल पेपर से इस तरह से रैप कर देना है ताकि जब ये आइसक्रीम को जब हम फ्रिज में रखें तो ऊपर ना साइड्स पर बर्फ़ जो जम जाती है, पानी की लेयर, वो ना आए, इसलिए हमें इस तरह से इसको पैक कर देना है। देखिए एक लीटर दूध में तीन ग्लास बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसे फ्रिज में रख देते हैं कम से करीब पाँच छः घंटे के लिए। ये देखिए मैं आपको एक निकाल के दिखाती हूँ कितने अच्छे से जमकर तैयार हो चुका है। ये फ्रिज पर डिपेंड करता है कि ये कितना टाइम लगता है उसे जमने में। ये देखिए कितना अच्छा ये बनकर तैयार हुआ है। मुझे करीब पाँच छः घंटे मैंने इसे फ्रिज में रखा है तब जाके ये तैयार हुई है। आपके फ्रिज के ऊपर है कि वो उसमें कितना टाइम से लगता है बनने में। बहुत ही creamy टेक्सचर आता है इसका, बहुत creamy लगती है खाने में, बहुत टेस्टी लगती है। मैं आपको काट कर दिखाती हूँ कि कितने आराम से ये कट जाती है। एक ग्लास में आप ये लगा लीजिए कि चार जनों के लिए ना आइसक्रीम एकदम परफेक्टली बनकर तैयार हो जा हो जाती है। आप एक ग्लास में चार जन खा सकते हैं और मतलब इतनी ज़्यादा होती है कि जितना चा, चाहो उतना खा सकते हो। जो बाज़ार में एक स्टिक सी मिलती है ना kulfi की, वो नहीं होता, उससे तो काफ़ी ज़्यादा होती है ये। मन भर के खाइए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। My food mind को। मिलते हैं।